हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Infinix Note forty X Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन की कॉल की स्क्रीन ऑफ हो जाती है तो इस प्रॉब्लम का आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन की कॉल की स्क्रीन अगर बार बार ऑफ होती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को एक बार री रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में फाइल का ऐप है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सिस्टम ऐप लिखा है, इसे टैप करना है। अब इस पेज में आप नीचे आएंगे तो ये ऑप्शन मिल जाता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो कॉलिंग का ऐप है, इस कॉलिंग के ऐप को उंगली से दबा के रखना है। ये छोटा सा पेज आता है, इसमें ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है, यहाँ पे क्लियर कैच का ये वाला ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का इंटरनेट चालू करके मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज के अंदर आपको नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको सिस्टम का ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पे आपको सिस्टम अपडेट पे टैप करना है, ठीक है। अब यहाँ पे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है, तो आपको इसे कंटिन्यू करेंगे तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है। अब देखिए आखिरी काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज आप ओपन कर लीजिए। इसमें आपको नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है, यहाँ पे आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पे erase all data factory reset पे टैप करेंगे तो इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखते हैं, आपके मोबाइल फोन का जो डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में, और दूसरी बात ये ध्यान रखते हैं, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम पहले करने हैं, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।